नमस्कार, मैं प्रियरंजन और आज के इस एपिसोड में vodafone Idea स्टॉक के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसने अपने q1 के नंबर्स को डिक्लेयर कर दिया है। एज एक्सपेक्टेड कंसोलिडेट ही नंबर्स एक्सपेक्टेशन थे, कुछ ऐसे ही नंबर आए। तो आगे बढ़े एपिसोड में, इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करेंगे। यहाँ देखेंगे Vodafone Idea का जो नेट लॉसेस है वो नैरो होते हुए दिखा है, एवरेज रेवेन्यू पर यूजर जो है वो बढ़ते हुए दिखा है, फोर जी सब्सक्राइबर बेस जो है वो इंक्रीज हुआ है 122.9 मिलियन टू 126.7 मिलियन, जो कि एक अच्छी खबर है। यहाँ देखेंगे तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन जो है वो थोड़ा बहुत डाउन, डाउन हुआ है, एवरेज रेवेन्यू पर यूजर बढ़ा है, फोर जी सब्सक्राइबर बढ़ा है, इबिटा जो है वो थोड़ा बहुत देखेंगे तो अप ही रहा है, लेकिन नंबर्स वही देखेंगे कंसोलिडेट पॉजिटिव नंबर आते हुए दिखा है। और इस समय इसके क्वार्टरली नंबर्स को लेकर के ही ये बातें जो दिख रही हैं, ये जो नंबर्स देखेंगे फ्लैट पॉजिटिव नंबर इसको माना जाएगा। फ्लैट पॉजिटिव इसीलिए कह रहा हूं क्योंकि 6432 करोड़ का कंपनी ने लॉस करा है। क्या करा है? लॉस करा है। और एक बार यहां मैं आपको स्क्रीनर पे दिखाऊं तो लास्ट नंबर भी बहुत फेवरेबल नहीं रहा था, लेकिन यहां देखेंगे जो कंपनी के आ, मैं स्टैंड अलोन नंबर अगर दिखाऊं, यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे देखेंगे तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे पिछले बार का रेवेन्यू भी घटा था और अगेन देखेंगे रेवेन्यू में लगभग लगभग मुझे लगता है कि 20% से ऊपर नैरो होते हुए दिखा है। तो यही इसकी खबर रही है। आज के वॉल्यूम 30 करोड़ के आसपास का था। टेक्निकल तो अभी भी स्ट्रांग नहीं है क्योंकि मिनिमम जो है 18 के लेवल को जब तक ब्रेकआउट नहीं करे थोड़ा कॉशन बरते हैं। और जैसा कि मैंने नंबर कहा कि फ्लैट पॉजिटिव नंबर रहा क्योंकि लॉसेस 20% नैरो होते हुए दिखे हैं, रेवेन्यू थोड़े वीक रहे, एवरेज रेवेन्यू पर यूजर कंपनी का बढ़ा है, फोर जी सब्सक्राइबर बेस बढ़ा है, इबिटा कंपनी के 4% बढ़ते हुए दिखे हैं, तो ओवरऑल नंबर पॉजिटिव है और रिएक्शन मुझे लगता है कि कल इस स्टॉक में पॉजिटिवली होने चाहिए।